जंत समचार में आपका स्वागत है। मैं हूँ तमन्ना, आईए चलते हैं आज की खबर की ओर। की बोरियों में सराब लेकर ग्वारी घार तरफ आने वाले हैं। सुचना पर मुख्विर की बताय स्थान पर दविश दे गई जहां भटाली बोर के सामने एक सफेद रंग की स्कूटी में दो लड़के आते दिखें जो पुलिस को देखकर भागने का प्रयाश करने लगे। जिनने घेरा बंदीकर पकड़ा गया और आरोपियो के विरुद धारा 34 दुआप कारिया की तहत कारिवाई की गई। इसे प्रकार आज एक और मुख्विर से सुचना मिली कि विसरजन कुण के पास एक नीले रंग के स्कूटी में दो लड़के सफेद रंग की प्लास्टी जिनने घेरा बंदीकर पकड़ा गया और नाम पता पोशने पर दोनों ने अपने नाम शनी गोटिया निवासी हाउसिंग बूर कलोनी वीमा अस्पताल घमापूर एबं पीछे वेटे व्यक्ती ने अपना नाम रभी पिल्ले निवासी पैंटीना का कैंट बताया जिनके आप सहीत स्कूटी जब्त करते हुए आरोपियो के विरुद धारा 34 दो आपकारियां के तहत कारिवाई की गए कि अज़िए सराब और जो एक्टिवा जबत हुई है कहा कि थी और क्या था पूरा मामला आज देनां को विश्वस्नी मुबिल सुचना से प्राप्त हुई सुचना प्राप्त हुई कि तुछ लड़के वारी घाठ थाना च्छेतर इंतरगत बाइक से अवेट स्राप्स का सप्लाई करते हैं उग तो सुचना की तस्दिक में पुलिस पार्टी गावाना कर सुचना की तस्दिक किये गई जिसमें अलग-अलग टाइम में दो घटना सुचना की जानकारी प्राप्त हुई जिन पर 34 दो के प्रक्रार पंजी बद कर अरुपी गणों से कुल 12 प्रेटी करीब अवेट सराप जक्त की गई हैं जिनकों जिसकी कारवाही कर मामी नियला पेस किया गया सर ये कहां के रहने वाले ये गनापूर कांच घर तरप के अभ्यूग थे जो इस गवारिखार छेतर में लाकर राप्त सप्लाई करता है सर इन अफरादी इनका और भी कोई मामला है क्या पूर विन ये आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता के आवाज जनता समचार अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें